जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इन्द्रन क्लासेस में। आज हम सब लोग UPTET, CTET, STET के लिए पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के विषय में चर्चा करेंगे, जो आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं हम लोग प्रश्नों की तरफ और देखते हैं पहला क्वेश्चन, ब्रह्मांड के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? Option A cosmology, option B astrology, option B seismology, option D limnology. तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। ब्रह्मांड के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? कॉस्मोलॉजी से। Option A is right answer. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, A is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। जीवों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, किसमें किया जाता है? ऑप्शन ए इटियोलॉजी में, ऑप्शन बी इथोलॉजी में, ऑप्शन सी नियोलॉजी में, ऑप्शन डी डेमोलॉजी में। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। जीवों के व्यवहार का अध्ययन किसमें किया जाता है? इथोलॉजी में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। टूटता तारा उल्का है। ऑप्शन ए उल्काभ, जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। ऑप्शन बी एक समान गति से चलने वाला तारा। ऑप्शन सी एक चमकता पिंड जो वायुमंडल में एक समान गति से चलता है। ऑप्शन डी एक तारा जिसके एक सिरे पर पूंछ होती है। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। टूटता हुआ तारा क्या है? टूटता हुआ तारा उल्काभ है, जो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही आग पकड़ लेता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, A is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है उसकी ऑप्शन ए सूर्य से दूरी पर, ऑप्शन बी पृष्ठीय ताप पर, ऑप्शन सी घनत्व पर, ऑप्शन डी त्रिज्या पर। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। एक नक्षत्र का रंग निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? उसकी पृष्ठीय ताप पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। पृथ्वी की जुड़वा बहन किस ग्रह को कहते हैं? ऑप्शन ए बृहस्पति को, ऑप्शन बी शनि को, ऑप्शन सी शुक्र को, ऑप्शन डी मंगल को। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। पृथ्वी की जुड़वा बहन किसको कहते हैं? वह है शुक्र है। वह कौन सा ग्रह है? शुक्र है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। चंद्र ग्रहण होता है जब ऑप्शन ए चंद्रमा पृथ्वी एवं सूर्य के बीच होती है, ऑप्शन बी पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा के बीच होती है, ऑप्शन सी सूर्य पृथ्वी एवं चंद्रमा के बीच होती है, ऑप्शन डी पृथ्वी सूर्य एवं चंद्रमा सीधी रेखा में होती है। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। चंद्र ग्रहण कब होता है दोस्तों? जब एक तरफ सूर्य हो, बीच में पृथ्वी हो तथा किनारे पर चंद्रमा हो। उस समय क्या होता है, सूर्य से जो आने वाली किरणें होती हैं वह पृथ्वी से टकरा टकराती हैं, तो क्या होता है, चंद्रमा हमको नहीं दिखाई देता तथा उसकी छाया की तरह हमको दिखाई देता है। तो हम कहते हैं कि कौन सा है, चंद्र ग्रहण है।
तो इसमें क्या है, पहले क्या है, सूर्य है, फिर क्या है, पृथ्वी है, फिर क्या है, चंद्रमा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। ध्रुव तारा सभी मौसमों में स्थिर दिखाई देता है, किस कारण? ऑप्शन ए, ध्रुव तारा अपने अक्ष पर घूर्णन नहीं करता है। ऑप्शन बी, ध्रुव तारा भूमध्य रेखा की अक्ष पर स्थित होता है। ऑप्शन सी, ध्रुव तारा पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव के अक्ष के ऊपर होता है। ऑप्शन डी, ध्रुव तारा दूसरे तारों से बहुत दूर होता है। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। ध्रुव तारा सभी मौसमों में स्थिर दिखाई देता है, क्यों दिखाई देता है? क्योंकि यह पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव पर स्थित होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सबसे ज़्यादा वलय वाला ग्रह कौन सा है? यानी वो कौन सा ग्रह है जिसके चारों तरफ सबसे ज़्यादा रिंग पाए जाते हैं? ऑप्शन ए शनि है, ऑप्शन बी मंगल, ऑप्शन सी सूर्य, ऑप्शन डी चंद्रमा। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। वह कौन सा ग्रह है जिसके चारों तरफ सबसे ज़्यादा वलय पाए जाते हैं, यानी रिंग पाया जाता है, वह कौन सा है? वह है शनि। तो इस क्वेश्चन का right answer option A, A is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। घटकों के बीच गुरुत्वाकर्षण द्वारा भारी मात्रा में एक साथ एकत्र हुए तारों, धूल और गैसों को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए गुच्छा, ऑप्शन बी वायुमंडल, ऑप्शन सी सौर परिवार, ऑप्शन डी आकाश गंगा। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। जब धूल तथा गैसों के कण एकत्र हो जाते हैं तो इस सिस्टम को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसको? आकाश गंगा कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D, D is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जानते हैं? Option A seven monk, option B wing dipper, option C Alpha Centauri, option D small bear. तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। तारामंडल सप्तऋषि को क्या कहते हैं, पश्चिमी निवासी क्या कहते हैं? विंग डिम्पर कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? Option A Alpha Centauri, option B Proxima Centauri, option C Beta Centauri, option D Barnard. तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? वह है प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सौरमंडल के बाहर साइरस नामक चमकीला तारे को और क्या कहते हैं? Option A cat star, option B fox star, option C lion star, option D dog star. तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। सौरमंडल के बाहर जो साइरस नामक चमकीला तारा होता है उसको और किस नाम से जानते हैं? डॉग स्टार के नाम से जानते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option D, D is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न।
सूर्य की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए स्थलमंडल, ऑप्शन बी प्रकाश मंडल, ऑप्शन सी कोरोना या किरीट, ऑप्शन डी वर्ण मंडल। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। सूर्य के जो चारों तरफ लपटें पाई जाती हैं, यानी सबसे बाहरी परत जो होता है उसको क्या कहते हैं? कोरोना या किरीट कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सौर ऊर्जा किसके द्वारा उत्पन्न होती है? ऑप्शन ए विखंडन प्रक्रिया, ऑप्शन बी दोहन प्रक्रिया, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी संलयन प्रक्रिया। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। सूर्य ऊर्जा किसके द्वारा प्राप्त होती है? सूर्य में होने वाले संलयन के द्वारा।
तो इस क्वेश्चन
राइट आंसर हो जाएगा option D, D is right answer. क्या होता है इसमें? हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होता है। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक कितने मिनट में पहुंचता है? ऑप्शन ए आठ मिनट, ऑप्शन बी दो मिनट, ऑप्शन सी चौदह मिनट, ऑप्शन डी बीस मिनट। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? आठ मिनट समय लगता है, लगभग आठ मिनट समय लगता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A, A is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। बुध सूर्य से दूरी के क्रम में है। ऑप्शन ए तीसरा, ऑप्शन बी पांचवा, ऑप्शन सी पहला, ऑप्शन डी सातवां। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। बुध सूर्य से दूरी के क्रम में है, कौन से क्रम में है? पहले क्रम में है, यानी सूर्य से सबसे नज़दीक में कौन सा ग्रह आता है? बुध आता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option C, C is right answer. तथा जो सबसे लास्ट है, अंतिम है, वह कौन सा होता है? वरुण होता है। वह कौन सा ग्रह होता है? वरुण है। तथा पृथ्वी कौन से नंबर पर है? पृथ्वी हमारी, पृथ्वी हमारी कौन से नंबर पर है? तीसरे नंबर पे है। ठीक है, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी बुध कौन से नंबर पर है? पहले स्थान पर है। तो इस क्वेश्चन का right answer option C, C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सबसे गर्म ग्रह का नाम बताइए। ऑप्शन ए बुध, ऑप्शन बी शुक्र, ऑप्शन सी मंगल, ऑप्शन डी बृहस्पति। तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। सबसे गर्म ग्रह कौन सा होता है? वह शुक्र होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right. Budh जो है जबकि उसके सबसे पास में होता है, पर क्या होता है इसमें वायुमंडल नहीं पाई जाती है, इसलिए यह सबसे गर्म तो होता है परंतु वह सबसे ठंडा भी होता है। तथा जो शुक्र होता है इसके चारों तरफ वायुमंडल पाया जाता है, तो यह जो सूर्य से आने वाली किरणों को होता है उसमें प्राप्त हुए उष्मा को अवशोषित कर लेता है तथा उसमें उष्मा बनाए रहता है। तो इसलिए शुक्र क्या होता है? सबसे गर्म ग्रह होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। आकार के अनुसार शुक्र का हमारे सौर मंडल में क्रमांक है। Option A fourth, option B fifth, option C six, option D seven. तो कमेंट करिए दोस्तों, इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आकार के अनुसार शुक्र हमारे सौर मंडल में क्रमांक है, कौन सा है? पहले कौन सा होता है? बृहस्पति होते हैं, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण, फिर उसके बाद क्या होती है? पृथ्वी, फिर उसके बाद शुक्र, फिर मंगल, फिर बुध। तो शुक्र शुक्र कौन सा स्थान होता है? वह होता है छठवां स्थान होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। इनमें से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं होता? Option A Uranus, option B शुक्र, ऑप्शन सी बृहस्पति, ऑप्शन डी नेपच्यून। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। इनमें से किस ग्रह का कोई उपग्रह नहीं होता, वह कौन सा होता है? वह है बुध और शुक्र होता है। तो इस क्वेश्चन में राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन में राइट आंसर हो जाएगा शुक्र, option B is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। पृथ्वी अपनी धुरी के चारों तरफ किस दिशा में घूमती है? ऑप्शन ए पूर्व से पश्चिम की ओर, ऑप्शन बी पश्चिम से पूर्व की ओर, ऑप्शन सी उत्तर से दक्षिण की ओर, ऑप्शन डी दक्षिण से पूर्व की ओर। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। पृथ्वी अपनी धुरी पर चारों तरफ किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, B is right answer. तथा हमारे सौरमंडल के ऐसे दो ग्रह हैं जो पूरब से पश्चिम की दिशा में घूमते हैं, वह कौन से हैं? वह है शुक्र और अरुण, शुक्र और अरुण है। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। पृथ्वी को किस और नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए नीला ग्रह, ऑप्शन बी हरा ग्रह, ऑप्शन सी पीला ग्रह, ऑप्शन डी ऑरेंज ग्रह। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। पृथ्वी को किस नाम से जाना जाता है, किस और नाम से जाना जाता है? वह नीले ग्रह के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर जल की अधिकतम मात्रा होने के कारण यह सौरमंडल से देखने पर हमारा ग्रह कैसा लगता है? नीला, नीला लगता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा option A, A is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। सूर्य ग्रहण कब होता है? ऑप्शन ए जब सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी के बीच होता है, ऑप्शन बी जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के बीच होती है, ऑप्शन सी जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। चंद्र ग्रहण कब होता है? जब सूर्य और पृथ्वी और चंद्रमा जब तीनों एक सीध में आते हैं तब क्या होता है? तब चंद्र ग्रहण होता है। और सूर्य ग्रहण कब होता है? जब सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक सीध में आती हैं तब क्या होता है? सूर्य ग्रहण होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच होती है। तो option C is right answer. तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न। पृथ्वी की सबसे ऊपरी कठोर सतह है, उसे क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर कहते हैं कि ऑप्शन बी हाइड्रोस्फीयर कहते हैं, ऑप्शन सी बायोस्फीयर कहते हैं, ऑप्शन डी लिथोस्फीयर कहते हैं। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर होगा कौन सा होगा? उसे क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं। पृथ्वी की जो ऊपरी सतह होती है, जो सबसे कठोर होती है तथा ऊपरी सतह होती है, उसे क्या कहते हैं? लिथोस्फीयर कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो चलिए देखते हैं हम लोग अगला प्रश्न।
इनमें से कौन सा ग्रह पूरब से पश्चिम दिशा में घूर्णन करता है? Option A Prithvi, option B Mangal, option C शुक्र, ऑप्शन डी वरुण। तो कमेंट करिए दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। दो ऐसे ग्रह कौन से अभी बताए थे हमने, कौन से होते हैं? एक होता है शुक्र होता है, दूसरा कौन सा होता है? दूसरा अरुण होता है। तो इस इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option C, C is right answer. कौन सा होता है? शुक्र होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और सभी क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।